हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सभी को हैप्पी जन्माष्टमी। तो आज मैं जन्माष्टमी के शुभ अवसर पर एक स्वीट डिश बनाने जा रही हूँ, जिसको आपके साथ मैं शेयर करूँगी। तो चलिए मेरे किचन की ओर चलते हैं, प्रस्थान करते हैं और अपनी रेसिपी को आरंभ करते हैं। तो इसके लिए हमने ले लिया dry fruits. Dry fruits में काजू है, बादाम है, छुहारा है, मूंगफली है और ये तीन इलायची के दाने हैं, कोकोनट पाउडर है और गोंद है। तो हमने इधर गैस डाल, गैस पे कढ़ाई डाल दिया है। कढ़ाई में डाल दी हूँ घी। घी हल्का गर्म हो जाए, फिर मैं इसमें ये जो dry fruits रखी हूँ ना, उसको बारी बारी से फ्राई करूँगी। तो ये देखिए, ये गया बादाम। सबसे पहले मैं बादाम को फ्राई करके निकाल लूँगी। और फ्रेंड्स, आप लोग जन्माष्टमी पर क्या क्या बना रहे हैं ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मेरी तो ये रेसिपी बहुत ही ज़बरदस्त बन के रेडी हुई थी। और हाँ, इस रेसिपी में आपको कुछ भी कमी दिखे तो ज़रूर कमेंट करके बताना, मैं अगली वाली रेसिपी में सुधार करने की कोशिश करूँगी। तो मेरा बादाम भून गया है, फिर मैं उसी घी में मैंने काजू को डाल दिया है, साथ में डाल दी हूँ मूँगफली और उसके साथ ही मैं ये डाल दूँगी छुहारा। और हाँ फ्रेंड्स, मैं चाय भी साथ के साथ पी रही हूँ, उसके मज़े ही अलग हैं। वॉइस ओवर करो और चाय पीते रहो। तो मैंने ये सारे dry fruits को एक साथ भून लूँगी। आपके पास जितना फ्रूट dry fruits है डाल सकते हैं, मेरे पास इतना ही था, किशमिश नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। ज़रूरी नहीं है ना हमेशा हर चीज़ आपके पास अवेलेबल रहे ही, तो जो है उसी में बना लेने का बस ध्यान रखना है, स्वाद में कोई कमी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए मेरा सारा फ्रूट dry fruits भुन चुका है। अब बारी आती है अगला नंबर गोंद की। तो गोंद के लिए घी थोड़ा ज़्यादा चाहिए और ज़्यादा घी को ज, पूरा गर्म करने के बाद ही गोंद को डालें, नहीं तो वो पता है फूलेगा नहीं, चिपका चिपका सा रह जाएगा, फिर मज़ा नहीं आता है, वो चिपक जाते हैं बिल्कुल दांत में खाओ तो। तो ये गया गोंद, बस उसे फटाफट से फ्राई करना है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है दोस्तों इसे फ्राई करने में। मुश्किल से 20 मिनट में मेरे ये सारे स्वीट बन के रेडी हो गए थे, मतलब सारा प्रोसेस करते करते मुझे 20 मिनट लग गए थे। तो ये देखिए मेरा गोंद भी भुन चुका है। और हाँ दोस्तों, गोंद की मात्रा मैंने कम ही रखा है क्योंकि गर्मी का टाइम है ना, ठंडी में गोंद ज़्यादा सेहत के लिए अच्छा होता है, गोंद बहुत गर्म होता है, इसलिए ध्यान रखिएगा गोंद को कम ही यूज कीजिएगा। अब ये गया इस कढ़ाई में कोकोनट पाउडर। आपके पास फ्रेश कोकोनट हो रहा तो उसे भी मिक्सी में पीस के रख सक डाल सकते हैं। हमने कोकोनट पाउडर का यूज किया है, आपकी मर्जी है, आप जो भी यूज करना चाहे कर सकते हैं, इसमें मेरी कोई भी वो नहीं है, ज़बरदस्ती नहीं है। ये भी देखिए भुन गया है, फिर मैं इसे निकाल लेती हूँ।
और बाद में गया ये थोड़ा सा चावल का आटा। जी हाँ फ्रेंड्स, ये स्वीट डिश जो है ना बिल्कुल अलग हटके है। लग, मुझे नहीं पता लगता है आप लोगों ने कभी बनाया होगा और खाया होगा मेरे तरीके से। ये देखिए चावल भी भून गया। चावल भूनो ना, उसमें हल्की हल्की खुशबू आने लगे तो समझिए आपका चावल रोस्ट भून चुका है। फिर से डाला, फिर से गया घी। बताओ एक ही कढ़ाई में मैं कितनी बार घी डाली हूँ, आप लोग घी काउंट कर लेना। और लास्ट में मैं ये डाल रही हूँ आटा। हेल्थ का भी तो ध्यान रखना है ना फ्रेंड्स। तो आपको पता है सेहत के लिए गेहूँ का आटा कितना अच्छा होता है। तो ये गया आटा। आटा की भी अच्छे से भुनाई करनी है, बस जलाना नहीं है, ध्यान रखना इस चीज़ को, नहीं तो ये लेनी की देनी हो जाएगी, आपकी स्वीट डिश ख़राब हो जाएगी, करवापन आ जाएगा उसमें। घी की मात्रा अगर कम दिखे तो थोड़ा सा आप डाल दीजिए। आटे से भी खुशबू आने लगी है ज़बरदस्त। फिर मैंने निकाल दिया सभी चीज़ों को। उसके बाद मैं इसमें क्या बनाऊंगी आप देखते रहना, इतनी जल्दी नहीं बताऊंगी मैं। अब इसमें गया चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, मुझे कम मीठा पसंद है इसलिए मैंने कम डाला है। साथ में गया पानी, ज़्यादा पानी नहीं डालना, नहीं तो ये चीनी का जो वो चाशनी है ना बहुत टाइम लगता है। किस लिए फालतू का गैस वेस्ट करना है जब कम में काम चल रहा है। मैं ये सारे dry fruits भून चुके हैं। और ये देखिए छुहारा जो है ना, आपको लग रहा होगा काफ़ी कड़क है, लेकिन नहीं फ्रेंड्स, बिल्कुल भूनने के बाद ये सॉफ्ट हो जाता है बिल्कुल आसानी से। आप इसे, इसकी बीज को निकाल सकते हैं। मैं इन सभी चीज़ों को दरदरा पीसूंगी, ज़्यादा बारीक नहीं करूंगी, नहीं तो स्वाद में मज़ा नहीं आता है वो। तो ये देखिए सारे चीज़ों को मैंने पीस के, पीसे में मैंने इलायची भी डाल दिया था, वो भी साथ के साथ पिस गया है। और फिर सारे चीज़ों को मैं मिला लूँगी। मैंने एक बार आपको और एक बार बता देनी है, चावल का आटा है, गेहूं का आटा है, कोकोनट पाउडर है, काजू है, बादाम है। आपके पास मखाना हो तो वो भी डाल लेना, किशमिश हो तो वो भी डाल लेना। मेरे पास अभी ये सब अवेलेबल नहीं था इसलिए हमने नहीं डाला है। छुहारा है साथ में। लेकिन मेरी स्वीट डिश बहुत ही मस्त बनी थी। ज़रूरी नहीं है हर चीज़ डालने की आपको इसमें, बस और इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह मिला लेना है। चम्मच से सही से नहीं मिलता है ना फ्रेंड्स, क्यों ना हाथ से ही मिलाया जाए। और हाँ फ्रेंड्स, ये मेरा सीक्रेट है, मैं ये मिल्क पाउडर जो है ना सभी स्वीट डिश में डालती हुई खोआ का जो काम करता है। तो आप लोग के पास होगा तो डाल लेना, नहीं होगा तो इसको भी स्किप कर लेना। तो ये गया मिल्क पाउडर। मस्त खुशबू आ रही है दोस्तों, और आए भी क्यों ना, इतनी हेल्दी जो मैं स्वीट बना रही हूँ और इतने महंगे महंगे आइटम का जो हमने इसमें यूज किया है। फिर मैंने इस तरह मेरा चीनी का चाशनी भी बन के रेडी हो चुका था। फिर मैंने इन सारे चीज़ों को इसमें मिला दिया है। और हाँ, ध्यान से कपड़ा के हाथ से छूना, बहुत गर्म कढ़ाई है, हाथ जल जाएंगे। ध्यान देने का साथ के साथ हमने जो ये घी वाली प्लेट थी ना, उसी में उसको निकाल लिया है। आप इसे चाहे तो लड्डू का भी शेप दे सकती हैं, burfi का भी शेप दे सकती हैं, आपकी मर्जी है। अब हर चीज़ मैं थोड़ी ना आपको बताऊंगी। तो ये देखिए हमने इसको हाथ की सहायता से दबा दबा के सेट कर दी हूँ। अब बस इसे मैं कट कर लूँगी अपने आकार में, आप इसे काटो जैसी आपकी इच्छा हो। मैं तो इसे बिल्कुल burfi का शेप दी हूँ और मैंने ये krishna जी की प्रसाद बना के रेडी कर लिया। आप लोग के यहाँ कौन सी प्रसाद चलती है प्लीज़ बताना कमेंट बॉक्स में। और वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लेना। और हाँ दोस्तों, फुल वॉच करना। मॉर्निंग के टाइम में मैंने वीडियो आप लोग के लिए ही बनाया है इतनी जल्दी जल्दी। ये देखिए कितना ज़बरदस्त है ना, मस्त स्वाद है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करना, खा के बताना मुझे कितना मज़ा आता है इस वाले स्वीट में। सुपर। और हाँ, ये जो साइड साइड में कतर वो जो बच गया है ना, उसे आप ऐसे ही खा जाना, ज़रूरी नहीं है सारे मिठाई का शेप एक जैसा ही हो जाए। फिर मैं मिलूँगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हैप्पी janamastmi, राधे राधे, जय श्री krishna, bye bye, take.